So very good evening to all of you, सभी का बहुत बहुत स्वागत है क्लास में और इस नए लेटेस्ट चैप्टर जहां पे हम लोग परमाणु संरचना नाम के चैप्टर को स्टार्ट कर रहे हैं। इलेवेंथ केमिस्ट्री का सेकंड चैप्टर है Atomic Structure. तो हेडिंग लगाइए Atomic Structure. आज कोई बहुत ज़्यादा डिटेलेशन नहीं होगा, बहुत डिटेल में हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। आज हम केवल इस चैप्टर का बैकग्राउंड समझेंगे क्योंकि ये चैप्टर बड़ा भी है, साथ में इस चैप्टर के अंदर इतने सारे रहस्य हैं कि उनको किस वे में कैसे समझा जाए वो अपने आप में थोड़ा भारी पड़ता है, है ना। तो अगर फ्लो पता होगा तो थोड़ा ठीक रहेगा। और अभी अभी एक खुशखबरी भी है, मैं शेयर कर ही देता हूँ आप लोगों के साथ में। झारखंड बोर्ड का रिजल्ट आया है। एक बच्चा है बजेंद्र माली करके, chemistry 93, physics 94, mathematics 98। This is the result. इनका जल्दी ही यूट्यूब पे भी हम लोग बताएंगे। अभी अभी जस्ट रिजल्ट आया है तो अभी बच्चों के मेरे पास आना शुरू हुए हैं। चलिए, बहुत अच्छी बात है, बढ़े आगे। Atomic Structure से शुरू करते हैं। देखो, कहानी थोड़ी अलग टाइप की है। Atomic Structure अर्थात परमाणु की संरचना। ये चैप्टर कैसे स्टार्ट होता है मैं आपको बताता हूं। एक्चुअल में इस चैप्टर का बैकग्राउंड बड़ा विचित्र रहा है। सबसे पहले इस चैप्टर की शुरुआत पदार्थ शब्द से की जाती है। पदार्थ शब्द जिसको हम इंग्लिश में मैटर कहते हैं, वहां से ये चैप्टर शुरू होता है। पदार्थ की एक परिभाषा है, पदार्थ की एक परिभाषा है। पदार्थ हर वह वस्तु जिसका कुछ द्रव्यमान हो और जो कुछ स्थान घेरती हो उसे हम पदार्थ कहते हैं। तो हर वह वस्तु जिसका द्रव्यमान हो तथा जो कुछ स्थान घेरती हो पदार्थ कहलाती है। हर वह वस्तु जिसका कुछ द्रव्यमान और जो कुछ स्थान घेरती हो पदार्थ कहलाती है। ठीक है, पदार्थ को जैसे मान लीजिए अब पदार्थ के बाद ठोस, द्रव, गैस, इस तरह के कंसेप्ट्स भी आए कि पदार्थ जो है पदार्थ जो है वो अवस्थाएं होती हैं पदार्थ की, ठोस, द्रव, गैस, वो एक अलग डिस्कशन चला जाता है। बट देखो एक्चुअल में क्या होता है ना कि अब पदार्थ को हमने परिभाषित तो कर दिया, हमने उसकी अवस्थाएं भी बना ली कि ठोस है, द्रव है, गैस है, इस प्रकार हमने उसकी अवस्थाएं भी बना ली। बट यहाँ पे एक बढ़िया चीज बाद में निकल करके आई, वो ये है कि भाई पदार्थ आखिर किससे मिलके बना है, जरा उसका तो पता लगा लें कि पदार्थ किससे मिलकर के बनता है, पदार्थ किससे मिलकर के बना हुआ है। फिर सारा डिस्कशन इस बात पर शिफ्ट हो गया कि पदार्थ जिससे मिलके बना है जरा हम उसका पता लगा लें, ठीक है। फिर सारी मातापूड़ी उसके लिए स्टार्ट हुई। पदार्थ किससे मिलके बना है उसका पता लगाने के लिए पदार्थ को तोड़ना शुरू किया गया। जैसे मान लीजिए ये भी अपने आप में एक पदार्थ है, अब मैं इस पदार्थ को अगर तोड़ना शुरू करूं तो टक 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 तोड़ता जाऊंगा। एक ही तरीका हो सकता है ना, मान लीजिए एक दीवार है, वो दीवार किससे मिलके बनी है, अगर मैं आपसे सवाल पूछूं तो आप क्या बोलोगे, सर दीवार को तोड़ दो। दीवार को तोड़ने के बाद में आपको अपने आप पता चल जाएगा दीवार के अंदर क्या है, सही है। तो वैसे ही एक पदार्थ आपके पास है, उस पदार्थ को तोड़ते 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 हमने पता लगाने की कोशिश की कि आखिर बना किससे है। और जब आपके पदार्थ को तोड़ा गया तो डाल्टन ने यह काम किया था, सही है, डाल्टन ने यह काम किया था। और उस पदार्थ को तोड़ते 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 और तोड़ते वो जिस अवस्था पे जाकर के बैठा, एक ऐसा उसको कण मिल गया जिस कण के लिए उसने कहा कि भैया इससे ज्यादा तो मैं तोड़ ही नहीं सकता, और उस कण को उसने फिर एटम का नाम दिया। इस भाषा में ए वर्ड का मतलब होता है नॉट और टर्म वर्ड का मतलब होता है डिविजिबल। ग्रीक लैंग्वेज के अंदर आपका जो एटम का ए है उसका मतलब होता है नॉट और टर्म का मतलब होता है डिविजिबल। तो एटम का मतलब है ऐसी चीज जिसको तोड़ा ना जा सके, नॉट डिविजिबल, उसे हम एटम कहते हैं। इस प्रकार से बात हुई फिर एटम की। सही है बात, यस और नो? आराम से चलो, धीरे धीरे इस चैप्टर को समझो। आज मैं इस चैप्टर का केवल आपको एक फंडामेंटल इंट्रोडक्शन दूंगा, आपको इस चैप्टर के बारे में बताऊंगा बेसिक बस। फिर हम कल की क्लास में कैथोड रे एक्सपेरिमेंट और वहां से चीज़ों को लेकर के आगे बढ़ेंगे। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं कि आपका इलेवेंथ का जो सिलेबस है वो तेज़ी से चले, ठीक है। अगली क्लास से इस बात का ध्यान रखा जाएगा। बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो टाइम लेंगी। इस साल कुछ चैप्टर्स ऐसे पर्टिकुलर, कुछ ऐसे चैप्टर्स भी हैं आपके पास इसी साल जो टाइम लेंगे, तो देंगे उनको टाइम, कोई दिक्कत नहीं है। बट आपकी पढ़ाई बेस्ट से बेस्ट हो, हमारी कोशिश यही रहेगी, राइट। हिंदी में इसको हम लोगों ने फिर परमाणु कहा। तो परमाणु की जो फंडामेंटल डेफिनेशन थी ना बेटा, वो ये थी कि परमाणु पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम अविभाज्य कण है। कि परमाणु जो है वो पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम, सबसे सूक्ष्मतम अविभाज्य कण है, जिसको आप विभाज्य नहीं कर सकते, स्मॉलेस्ट अनडिविजिबल पार्टिकल। बट वो कहते हैं ना कि जो सोचते हैं वैसा तो होता नहीं है। बाद में ये पता चला, बाद में ये पता चला कि परमाणु को तो तोड़ना संभव है, परमाणु को तोड़ा जा सकता है, और परमाणु को हम किस किस में तोड़ सकते हैं इस बात का भी पता चला कि परमाणु को हम तोड़ सकते हैं, परमाणु को विभाजित कर सकते हैं, परमाणु टूट सकता है इलेक्ट्रॉन में, प्रोटॉन में और न्यूट्रॉन में। हालांकि इनकी डिस्कवरी अलग-अलग तरीके से अलग-अलग समय हुई, बट इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन में आप परमाणु को तोड़ सकते हो। ऐसा नहीं है कि परमाणु नहीं टूटता, इस बारे में हमें पता चला। इलेक्ट्रॉन की खोज करी थॉम्सन ने, प्रोटॉन की खोज का श्रेय जाता है गोल्डस्टीन के पास, और न्यूट्रॉन की खोज का श्रेय जाता है चैडविक के पास। तो इलेक्ट्रॉन की खोज करी थॉम्सन बाबू ने, प्रोटॉन की गोल्डस्टीन ने और न्यूट्रॉन की करी चैडविक ने। इसको याद रखने के लिए हमने एक ट्रिक बना रखी है, ईंट पर गिरकर नाच। ईंट पर गिरकर नाच, ईंट पर गिरकर नाच। ये जो है आपके सामने एक तरीका है जिससे आप याद कर सकते हो। ईंट, इलेक्ट्रॉन की खोज थॉम्सन ने, पर गिरकर प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने, नाच न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने। फिर जब इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन जो है कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, बिल्कुल भी चिंता मत करो। आज से आपका सिलेबस जो है इलेवेंथ क्लास का प्रॉपर तरीके से स्टार्ट हुआ है आज से, ठीक है नेहा, बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं, आप बस अपनी पढ़ाई करो, बाकी सब हम पे छोड़ दो। इलेवेंथ क्लास का जो कोर्स है वो एक्चुअल में आज ही से स्टार्ट हुआ है सही तरीके से, अब वो कोर्स अपनी स्पीड से आगे चलेगा, ठीक है, परेशान नहीं होना है। और आज की क्लास भी काफ़ी छोटी है, आज मैं आपको केवल इस चैप्टर का आउटलुक अर्थात इंट्रोडक्शन देने जा रहा हूँ। कल से इस क्लास को फिर अपन डेप्थ में लेके जाएंगे, ठीक है। ऐसा मत सोचना कि ये तो कैसे हो पाएगा, क्योंकि हर चीज़ का एक तरीका होता है, एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर के थ्रू हम आगे बढ़ते हैं।
चलो बढ़ाएं आगे। तो ईंट पर गिरकर नाच ये हुआ। जब इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन की खोज हो गई तो उसके बाद आपके परमाणु में इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन की स्थिति कहां पर है, इसके बारे में डिस्कशंस स्टार्ट हो गए। और मैं आपको एक बात बताऊं, पहले इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की खोज हुई, उसके काफी टाइम बाद में न्यूट्रॉन की खोज हुई थी। कल आप पढ़ोगे कि इलेक्ट्रॉन की खोज कैसे हुई, प्रोटॉन की खोज कैसे हुई, न्यूट्रॉन की खोज कैसे हुई। बट ये एक बात बिल्कुल सत्य है कि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन की खोज के, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की खोज के बहुत बाद में न्यूट्रॉन की खोज हुई थी। तो जब इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन की खोजें हो गई तो उसके बाद में सबसे बड़ी समस्या ये थी कि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन है कहां पर, आके इसका तो पता चले। तो जब इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की स्थिति के बारे में बात हुई तो मॉडल्स बनना शुरू हुए। मॉडल में आया थॉमसन भाई साहब का परमाणु मॉडल। जब थॉमसन का परमाणु मॉडल आया तो उसके अंदर उन्होंने इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की बात की थी केवल, न्यूट्रॉन की खोज उस समय तक हुई नहीं थी। तो इन्होंने केवल इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के बारे में बताया। कुछ बातें इनकी ऐसी थी जो आज तक सत्य है और कुछ बातें ऐसी थी जो बिल्कुल ही गलत हैं, जिनके बारे में समय आने में पढ़ेंगे। जब इनका खेल खत्म हुआ तो उसके बाद में एक प्रयोग हुआ जिसका नाम है अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग, alpha scattering experiment. Alpha scattering experiment में क्या हुआ जानना चाहते हो? अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट किया था गीगर और मार्सडन ने। गीगर और मार्सडन ने। कुछ लोग कहते हैं रदरफोर्ड ने किया था। रदरफोर्ड इनके बॉस थे, बॉस कह लो टीचर कह लो। तो रदरफोर्ड इनके टीचर थे, बॉस थे, और इनके संरक्षण में किया एक्चुअली इन दोनों ने था, गीगर और मार्सडन ने। बट नाम तो बॉस का ही होता है, इसलिए हम इसको रदरफोर्ड के अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग के नाम से भी जानते हैं। बट ये एक फैक्ट है कि इस प्रयोग में दिमाग लगाया था गीगर और मार्सडन ने, रदरफोर्ड ने उनकी हेल्प की थी। बट ठीक है, कोई बात नहीं, उससे क्या फर्क पड़ता है। अल्फा प्रकीर्णन प्रयोग के आधार पर रदरफोर्ड ने या अपना मॉडल दिया जिसका नाम है रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल।
रदरफोर्ड का जो परमाणु मॉडल था, उस रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में बहुत सारी कमियां भी थीं। दिख रहा है सबको? ज्यादा छोटा हो गया है अब, ठीक है, चलो। हम्म तो रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल में बहुत सारी गलतियां भी थीं। उन गलतियों को ठीक करने के लिए फिर आया बोर का परमाणु मॉडल। बोर के परमाणु मॉडल को समझने के लिए हमें प्लांक का सिद्धांत पढ़ना पड़ेगा। बोर के परमाणु मॉडल को समझने के लिए, बोर के परमाणु मॉडल के ऊपर बहुत अच्छे से ध्यान देने के लिए हमें जो है प्लांक का सिद्धांत समझना पड़ेगा, ठीक है। फिर बोर के मॉडल के अंदर भी कमियां आई, फिर आपको हाइजेनबर्ग का सिद्धांत पढ़ाया जाएगा, आपको डी ब्रोगली का सिद्धांत पढ़ाया जाएगा। सुनने में अजीब लग रहा है ना, कैसे कैसे नाम है। फिर आपको डी ब्रोगली का सिद्धांत पढ़ाया जाएगा। हाइजेनबर्ग के सिद्धांत और डी ब्रोगली का सिद्धांत जब हो जाएगा ठीक तरीके से, उसके बाद में फिर आप इनकी कमियां सीखते हुए क्वांटम मॉडल पे जाओगे, जो अभी तक का एक्सेप्टेड मॉडल है। और क्वांटम मॉडल के बाद में आपको दिखाई देगा क्वांटम नंबर्स। और जब आप क्वांटम नंबर्स पढ़ लोगे तो आपका ये चैप्टर आधिकारिक तौर पे समाप्त होगा। ये कहानी है। सर हमारा डैन बहुत तेज आंधी चल रही है तो हमारे मोबाइल की बैटरी खत्म हो जाती है। कोई बात नहीं, रिकॉर्ड देख लेना। आज की क्लास बहुत छोटी है, मैं आपको आज की क्लास में केवल मॉडल समझा रहा हूँ इस चैप्टर का क्या है, ताकि आप लोग प्रिपेयर हो जाओ नेक्स्ट क्लास से। ओके, नेक्स्ट क्लास में आप इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन की डिस्कवरी शुरू करोगे। एक्चुअल में क्या होगा, जब ये चैप्टर चलेगा ना तो आपके दिमाग में कुछ कंफ्यूजन क्रिएट होंगे अपने आप ही। वो कंफ्यूजन कुछ इस प्रकार के होंगे कि सर ये चैप्टर जो चल रहा है, इस चैप्टर में हम कहाँ पर हैं, तो आपको एक मैप चाहिए होगा। जैसे हम जंगल में जाते हैं तो खो सकते हैं ना, तो हमारे को एक मैप लेके जाना पड़ता है। आप कभी जू गए होंगे, चिड़ियाघर गए होंगे, तो वहाँ पे एक मैप लेके जाते हैं कि आप कहाँ पर हैं। वहाँ पे अलग अलग जगह पे ऐसे पोस्टर्स लगे होते हैं, यू आर हियर, और उसके बाद पूरा मैप बना होता है। तो जब भी हम इस चैप्टर को पढ़ रहे होंगे तो आपको इसी प्रकार के मैप की जरूरत पड़ेगी, और मैप ये रहा आपके पास। तो कभी मान लो मैं आपको प्लांक का सिद्धांत पढ़ा रहा हूं तो आपको समझ में आ गया होगा कि सर रदरफोर्ड का मॉडल कंप्लीट हो गया है और बोर के मॉडल से पहले सारी टॉपिक पढ़ा रहे हैं। मैं आपको हाइजेनबर्ग का सिद्धांत पढ़ा रहा हूं तो आपके दिमाग में आएगा कि सर बोर का परमाणु मॉडल पढ़ते पढ़ते अपन हाइजेनबर्ग पे क्यों चले गए। या एक और टॉपिक आएगा प्रकाश विद्युत प्रभाव, कि सर आप प्रकाश विद्युत प्रभाव क्यों पढ़ा रहे हो। तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए ये जो आपके सामने है बहुत काम आएगा। एक होता है ब्लैक बॉडी रेडिएशन, है ना, ये सब टॉपिक्स आएंगे, लिख के रख देता हूं मैं आपके सामने। तो इन सब का अध्ययन आप करोगे, ठीक है। ये कहानी है, डन है, क्लियर है। बिहार बोर्ड की परीक्षा फरवरी में हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं है, डोंट वरी। और जब आप क्वांटम नंबर्स को पढ़ लोगे तो क्वांटम नंबर पढ़ते पढ़ते आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना भी सीखोगे, जहां पे पॉली का नियम, हुंड का नियम, ये सब आपके सामने आएंगे। ये पूरा रोड मैप इस चैप्टर का आपका होने वाला है। अभी फिलहाल के लिए हमने जो व्यवस्था सोची है आप लोगों के लिए वो ये है कि हम एक दिन केमिस्ट्री और एक दिन फिजिक्स इस तरह से रहेंगे। बट अगर हमें लगता है कि ये व्यवस्था ठीक नहीं है तो इस व्यवस्था को बदल दिया जाएगा और हम आपकी क्लासेस को बढ़ा देंगे, ठीक है। आपको उस चीज़ को लेकर के परेशान नहीं होना है, ठीक है बच्चा, क्लियर है। तो ये इस चैप्टर का रोड मैप है। अब आप रिलैक्स हो सकते हैं और इस रोड मैप को आराम से अपनी कॉपी में बना लीजिएगा। इसी रोड मैप के अकॉर्डिंग जो है हम लोग पूरे चैप्टर को चलाएंगे और पूरे चैप्टर में इसी रोड मैप के बेस पे पढ़ाई होगी। अब जब भी, अब कल की क्लास, मतलब जब भी नेक्स्ट क्लास आपकी परसों होगी शायद, वहाँ हम लोग इन तीनों की डिस्कवरी पे बात करेंगे। फिर ऐसे ऐसे मॉडल्स करके आगे चलेंगे और चीज़ें पढ़ने में आपको बेहद मज़ा आएगा। ठीक है, बढ़िया है यहाँ तक। तो चलिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि आज का काम हमारा केवल रोड मैप देना था, तो हमने कर दिया है। बाकी इलेवेंथ क्लास के बच्चे ये ना सोचें क्लासेस की ड्यूरेशन कम है वगैरह वगैरह। आप पहली बार पढ़ रहे हैं बट हम पहली बार नहीं पढ़ा रहे हैं, तो इस बात, इस चीज़ का फ़ायदा है कि हमें पता है चीज़ों को कैसे कंप्लीट करना है। और हम ये भी जानते हैं कि इस बार आपके सिलेबस में कोई कटौती नहीं है, आपका सिलेबस पूरा सेवेंटी परसेंट नहीं आ रहा है, आपका हंड्रेड परसेंट आ रहा है, ये बात हम जानते हैं। तो पढ़ाई उसी तरीके से आपको करवाई जाएगी, उसको लेके आपको परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है।
डन। चलिए तो अब इस इजाज़त लेंगे आपसे। और एक और चीज़, आपकी न्यूमेरिकल्स के लिए यूट्यूब के ऊपर भी आप ध्यान दीजिएगा, अंककोश करके हमने जो सीरीज़ चलाई है उसके अंदर भी हम आपके न्यूमेरिकल्स कराएंगे। तो जब मैं आपको कहूँ कि आज अंककोश की क्लास है तो आप उस क्लास में अटेंड जरूर करिएगा, क्योंकि अंककोश वाली क्लास में ट्वेल्थ के भी न्यूमेरिकल्स होंगे और इलेवेंथ के भी होंगे। वो एक सीरीज चलेगी, अंककोश ट्वेल्थ उसमें ट्वेल्थ के न्यूमेरिकल्स चलेंगे, अंककोश इलेवेंथ उसमें इलेवेंथ के चलेंगे। वो भी आपको अटेंड करने हैं। उसमें अच्छे अच्छे लेवल के जेई लेवल के क्वेश्चंस को और बोर्ड में जो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं उनको टॉपिक के हिसाब से कवर करेंगे। ठीक है, चलिए तो इसी के साथ बाय बाय, जय हिंद, टेक केयर, ध्यान रखो, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ाई करते रहो और मेहनत करो। जय हिंद।